Hello everyone, welcome to my channel guys, कैसे हो आप सब, I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, और अपमी life में आगे बढ़ रहे होंगे तो आज जो हम reading करेंगे guys, वो third party situation के लिए है, all sense के लिए reading है guys, married and married कोई भी देख सकते हैं, male female कोई भी देख सकते हैं, timeless reading होने वाली है, general और collective reading है, जितनी resonate करें उतनी रखिएगा, तो चलिए अपने person पर focus कीजिए तो यहाँ पर यह दिखाई देता है guys, की past में आपके person और उस third party के बीच physical attraction था, जिसकी वज़े से आपके person उस third party की तरफ बढ़े हैं, और कुछ के person के लिए ऐसा भी है guys, कि आपके person को उस third party से कुछ पैसों की मदद मिलने वाली थी, या third party बहुत सदा abundant है, ऐसा भी हो सकत है, तो उसने आपके person को लालच दिया हो, और आपके person को जरूरत रही हो, इस वज़े से आपके person उसकी तरफ बढ़े हैं, यहाँ पर third party आपके रिष्टे में कोई भी हो सकती है guys, आपके person की family, उनके कोई अदर romantic partner, उनके husband या wife, और third party ने भी चालाकियां की है guys, कुछ के र आपके person को फसाया है, black magic का भी सहरा लिया है, ऐसा भी यहाँ पर दिखाई देता है, तो इस वज़े से आपके person का पूरा ध्यान उस third party पर चला गया, और उन्होंने आपकी तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया, उन्होंने ये भी नहीं सोचा कि अगर वो आपके जिंद जिसने आपको धोखा दिया है, आपसे cheating की है, आपने अपने person को unconditional love दिया, सच्चा प्यार आपने उन से किया था, लेकिन आपके person ने आपके प्यार की कदर नहीं की, ऐसा यहाँ दिखाई देता है, और सिर्फ अपने मतलब के लिए वो उस third party की तरफ हो गए, और third party ने वी person ने कभी भी third party की असलियत जानना जरूरी नहीं समझा, बस वो उनकी बातों में आ गए, और उनहीं की तरफ वो हो गए, ऐसी energy उस समय आपके person की थी, immature energy में आपके person यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, पास्ट में उनकी energy ऐसी ही थी, लेकिन अभी आपके person की energy ऐसी है कि वो guilt में दिखाई दे रहे हैं, जिस तरह खुशी खुशी आपके person third party की तरफ बढ़े थे, वैसी खुशी तो अभी दिखाई नहीं दे रही, आपके person वहाँ पर पर परेशान दिखाई दे रहे हैं, आपके person को यह लगता है guys की third party उन्हें धोखा दे रही है, उन्हें चीट कर रहे हैं, कुछ तो ऐसा है जो आपके person उन्हें चुपा रहे हैं, और आपके person को भी लगता है की third party कुछ उन्हें चुपा रही है, तो यहाँ पर आपके person की तकलीफ में होने का कारण यही है, कि आपके person उस third party पर भरोसा नहीं कर पा रहे, और third party भी यहाँ पर तकलीफ में दिखाई दे रही है क्योंकि उसे भी आपके परसन पर भरोसा नहीं है और जब आपके परसन उस थर्ड पाटी की तरफ बढ़े थे तब उन में बहुत साथ प्यार था उन दोनों को एक दूसरे के लिए फिजिकल अट्रेक्शन भी था लेकिन अभी की एनरजी ऐसी है कि वहाँ पर प्यार दिखाई नहीं दे रहा है सिर्फ लड़ाई जगड़े धोका शक बस यहीं दिखाई दे रहा है और लड़ाई जगड़े उनके इसलिए हो रहे हैं क्योंकि दोनों को ही एक दूसरे पर भरोसा नहीं है और उन दोनों की एनरजी ऐभी ऐसी दिखाई दे रही है कि दोनों ही इस रिष्टे में बैलेंस बनाते बनाते अब ठख चुके हैं दोनों ही अट्रेक्शन पर एक दूसरे के लिए रख रहे हैं लेकिन वहाँ पर प्यार नहीं है वहाँ पर इमानदारी नहीं है और दोनों को ही एक दूसरे पर शक है इनके रिष्टे में यह दिखाई देता है गायस कि यह रिष्टा जादा दिनों तक चलने वाला नहीं है क्योंकि इन्हें एक दूसरे पर भरोसा नहीं है और यही वज़य है कि इनका रिष्टा जादा दिनों तक चलेगा नहीं ऐसा यहां दिखाई देता है उनकी सोच अभी ऐसी है गाइस कि दोनों ही चाहते हैं कि अपनी जिन्दगी में अब वो आगे बढ़ जाएं इस रिष्टे को छोड़ कर अब उन्हें आगे निकल जाना चाहिए ऐसा दोनों ही सोच रहे हैं और यहां पर उन्हें ये भी लगता है कि इस रिष्टे को बचाने की उन्होंने बहुत दादा कोशिश की है लेकिन दूसरा इनसान उन्हें समझने को तैयार नहीं है और यही आपके परसन को भी लगता है और यही सोच थर्ड पार्टी की भी है उसे लगता है कि वो इस रिष्टे को अग तक संभालती आई है आपके परसन ने कभी भी उन पर ध्यान नहीं दिया उनको वो समझ नहीं पाए और आपके परसन भी थर्ड पार्टी के बारे भी यहीं सोच रहे हैं इनके रिष्टे में गाईस खुशियां दिखाई नहीं देती दोनों ही एक दूसरे के साथ खुश नहीं है थर्ड पार्टी और आपके परसन का कार्मिक कनेक्शन है ऐसा यहां पर दिखाई देता है और इसी वज़े से कुछ समय तक यह रिष्टा अच्छा चला है लेकिन अब वहाँ पर प्रॉब्लम आई है आपके परसन को कोई लेसन मिलना था इसी वज़े से वो थर्ड पार्टी के तरफ बढ़े थे और थर्ड पार्टी को आपके परसन से लेसन मिलना था इसलिए वो उनकी तरफ बढ़ी थी दोनों साथ इसी वज़े से आये हैं क्योंकि past life इनका कर्मा था जो इने clear करना था एक दूसरे के साथ कुछ लोगों के रिष्टे में third party की जिंदगी में कोई और इनसान आ गया है ऐसा भी हो सकता है कुछ लोगों से ये resonate करेगा कि उनकी रिष्टे में जो third party है उसके जिंदगी में कोई और आ चुका है और वो इसी वज़े से आपके person को ignore भी कर रही है और वो आपके person से दूरी बनाना चाहती है अब वो चाहती है कि इस रिष्टे को छोड़कर आगे बढ़ा जाए क्योंकि third party को बहुत जादा शक है आपके person पर वो किसी भी तरह आपके person पर विश्वास नहीं करती है और third party को आपके person के साथ अपना कोई future भी अब नजर नहीं आता उसे लगता है कि ऐसे इंसान के साथ अपनी जिन्दकी में आगे बढ़ना ठीक नहीं रहेगा क्योंकि वो इनसान उने धोखा दे रहा है ऐसा उस third party को लगता है इसी की वज़े से उसका ध्यान अब आपके person पर नहीं है वो किसी भी तरह इस रिष्टे से अब निकल जाना चाहती है और अभी आपके person की energy भी यही है कि वो third party के साथ compromise अब नहीं कर रहे है वो भी उनसे दूरी बना कर रख रहे है उनकी तरफ अब उनका भी ध्यान नहीं है ऐसी energy आपके person की भी है और वो भी यहीं सोच रहे है कि इस रिष्टे को सुधारने में बहुत समय लग जाएगा और third party का भी ध्यान अब उन पर नहीं है तब कि person उन पर शक भी कर रहे है तो उनने लगता है कि इस रिष्टे को छोड़कर अब आगे बढ़ जाना चाहिए तो दोनों की ही energy ऐसी ही है कि दोनों ही इस रिष्टे से अब निकल जाना चाहते है पास्टर में आपके person ने third party के लिए बहुत कुछ किया है उन्हें बहुत जादा प्यार दिया उनकी care वो करते थे उनकी हर जरूरत वो पूरी करते थे लेकिन अभी आपके person ऐसा कुछ नहीं कर रहे है बलकि third party को ignore भी कर रहे है और उनसे दूरी बना कर रख रहे है और अकेले रहना जादा पसंद कर रहे है और आपके साथ यह हुआ गाईस कि जब आपके person आपके जिंदगी में आए तो आपके साथ बहुत कुछ अच्छा भी हुआ तो कुछ बुरा भी हुआ है लेकिन आपने self love करना सीख लिया यह person आपको यही सिखाने के लिए आपके जिंदगी में आये थे कि आपको self love करना है आप जितना जादा दूसरों के लिए जी रहे हो और आपके साथ यह हुआ गाइस कि जब आपके person आपके जिंदगी में आये तो आपके साथ बहुत कुछ अच्छा भी हुआ तो कुछ बुरा भी हुआ है लेकिन आपने self love करना सीख लिया यह person आपको यही सिखाने के लिए आपके जिंदगी में आये थे तो गाइस आपको positive रहना है खुश रहना है और अपने उपर आपको focus करना है self love आप सीखिए और आप जितना साथ खुद पर focus करेंगी आपके person उतना ही आपकी तरफ attract होंगे और आपका reunion भी उतना ही जल्दी होगा तो यही रिडिंग है गाइस आज की वीडियो पसंद आए तो like share जरूर किजेगा और मेरे चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा ओके बबाई take care love you